लखनव के खिलाब होने वाले मुकावले से पहले चैनेई सुपर किंग्स के लिए आई बुरी ख़बर इसे श्टार खिलाडी को लगी चोट जानें के पूरी ख़बर चैनल को सब्सक्राइब करें अगर आपको भी लगता है कि चैनेई सुपर किंग्स आई पेल 2022 का खिताब जीतेगी तो इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें आई पेल 2022 से जुड़ी हर चोटी वड़ी अपडेट के लिए हमारे टेलीक्राम चैनल को जॉइन करें लिंक आपको डिस्क्रिप्सन में मिल जाएगी आई पेल 2022 में चैनेई सुपर किंग्स की खराब सुरुआत हुई है चैनेई सुपर किंग्स को अपने पहले मुकावले में केकियार के खिलाब हार का सामना करने पड़ा था चैनेई सुपर किंग्स का अगला मुकावला लखनव सुपर जाइंट्स के साथ होने वाला है लखनव के खिलाप होने वाले मुकाबले से पहले चैने के लिए एक बुरी खबर आ रही है आपको बता दें चैने सुपर किंग्स का इस्टार खिला रही मैच से पहले चोटिल हो गया है हम बात कर रहे हैं अमबाती राइडो की अमबाती राइडो प्रैक्टिस के दौरान अपने हाथ को चोटिल कर बैठे हैं नेट प्रेक्टिस के दोरान गेंद उनके हाथ पर लगी लेकिन अभी तक ये पता नहीं चल पाया है कि उनकी चोट कितनी गंभीर है वो लखनव के खिलाप मैच में खेल पाएंगे या नहीं खियर ये तो मैच से पहले ही पता चलेगा अमबाती राइडू पूरी तरह से फि स्क्राइब करें